हेलो गाइस, आप सभी का M K Hindi चैनल में स्वागत है। हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप हमारे चैनल में न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे। चलिए अब वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सुप्रभात छात्रों, आज की नवी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम हमारी कविता किताबें इसको सीखेंगे। इस किताबें, इस कविता के कवि हैं गुलजार जी। अब पहले हम सबसे पहले उनका परिचय देखेंगे गुलजार जी का। गुलजार जी का जन्म 18 अगस्त 1936 में दीना, झेलम जिला, पंजाब में हुआ। गुलजार जी का मूल नाम संपूर्ण सिंह कालरा है। गुलजार जी अपने पिता की दूसरी पत्नी की इकलौती संतान है। इन्होंने कविताएँ, पटकथा लेखक है, फ़िल्म निर्देशन किया है, नाटककार होने के साथ साथ हिंदी फ़िल्मों में भी प्रसिद्ध गीतकार हैं। इनकी प्रमुख कृतियाँ चौरस रात, रावी पार, रात, चाँद और मैं, एक बूंद चाँद, रात, पश्मीने की खसरो, खराशें इत्यादि कहानियाँ और कविताएँ इन्होंने लिखी हैं। तो अब हम कविता पढ़ेंगे। किताबें झांकती हैं बंद अलमारी के शीशों से, बड़ी हसरत से तकती हैं। महीनों अब मुलाकातें नहीं होती, जो शामें उनकी सोहबत में कटा करती थी, अब अक्सर। गुजर जाती हैं कंप्यूटर के पर्दों पर, बड़ी बेचैन रहती हैं किताबें। उन्हें अब नींद में चलने की आदत हो गई है, जो कदरें वो सुनाती थी कि जिनके सेल कभी मरते नहीं थे, वो कदरें अब नज़र आती नहीं घर में। जो रिश्ते वो सुनाती थी, वह सारे उधड़े उधड़े हैं। कोई सफ़ा पलटता तो एक सिसकी निकलती है। कई लफ्ज़ों के मानी गिर पड़े हैं, बिना पत्तों के सूखे टुंड लगते हैं वो सब अल्फाज, जिन पर अब कोई मानी नहीं उगते। जुबां पर जो जायका आता था जो सफ़ा पलटने का, अब उंगली क्लिक करने से बस झपक की गुजरती है। बहुत कुछ तह बतह खुलता चला जाता है पर्दे पर। किताबों से जो जाती राब्ता था कट गया है। कभी सीने पे रख के लेट जाते थे, कभी गोदी में लेते थे, कभी घुटनों को अपने रिहल की सूरत बनाकर नीम सजदे में पढ़ा करते थे। छूते थे ज़मीं से वो सारा इल्म तो मिलता रहेगा आइंदा भी। मगर वो जो किताबों में मिला करते थे सूखे फूल और महके हुए रुक्के, किताबें गिरने उठाने के बहाने रिश्ते बनते थे, उनका क्या होगा? वो शायद अब नहीं होंगे। इस कविता के शब्दार्थ देख लीजिए और इसे पॉज करके आप लिख सकते हैं। हम कविता का सरल अर्थ देखेंगे। सबसे पहले मैं कविता का परिचय करती हूँ।
किताबें हमारी सबसे अच्छी मित्र हैं। वे अपना जो अमृत कोश सदा हम पर न्यौछावर करने को तैयार रहती हैं। आज क्या हो चुका है, कंप्यूटर के कारण किताबें और मनुष्य के बीच दूरियाँ आ गई है। पुस्तकों में मनुष्य की अरुचि के कारण पुस्तकें दुखी हो रही हैं। पुस्तकों के इसी दर्द को कवि गुलजार जी ने बड़े ही मार्मिक ढंग से प्रस्तुत किया है। अब पहली पंक्तियाँ हम, पहला परिच्छेद हम देखेंगे। किताबें झांकती हैं बंद अलमारी के शीशों से, बड़ी हसरत से तकती हैं। महीनों अब मुलाकात नहीं होती, जो शामें उसकी सोहबत में कटा करती थी अब अक्सर। इन पंक्तियों में गुलजार जी हमें बता रहे हैं कि आजकल किताबें जो है सिर्फ अलमारियों में बंद पड़ी हैं, यानी कि सेल्फ में जमाए हुए रख दिए हैं हमने इन किताबों को। ये किताबें हमारे अलमारी के शीशे से बड़ी उम्मीद से ताकती हैं, ताक रही हैं, झांक रही हैं कि हम उन्हें पढ़ने कब लेंगे, हम उन्हें इज्जत कब दें। पहले कई शामें इनकी संगत में गुजर जाती थी, इनकी यानी किताबों की। अक्सर पहले लोग जो है शाम होते ही किताबें लेकर पढ़ लिया करते थे, तो अब जो है महीने गुजर जाने पर भी कभी इन किताबों से मुलाकात नहीं हो रही है। अब वे अक्सर अलमारियों में ही बंद हैं, कैद रहती हैं। अगली पंक्तियाँ, गुजर जाती है कंप्यूटर के पर्दों पर, बड़ी बेचैन रहती हैं किताबें, उन्हें अब नींद में चलने की आदत हो गई है। जो कदरें वह सुनाती थी कि जिनके सेल कभी मरते नहीं थे, वह कदरें अब नज़र आती नहीं घर में, जो रिश्ते वह सुनाती थी। कदरें यानी कि मूल्य, यानी कि मायने उसे कहा गया है। सेल यानी कोशिका। तो इन पंक्तियों में कवि गुलजार जी कह रहे हैं कि हमारी शामें अब जो है कंप्यूटर के पर्दों पर गुजरती हैं, किताबें हमें मिलने के लिए बेचैन हैं। उनकी बेचैनी इतनी बढ़ गई है कि उन्हें अब नींद में चलने की आदत हो गई है। यानी कि यहाँ पर गुलजार जी किताबों के बारे में कह रहे हैं कि किताबें जो है हमें मिलने से बेचैन हैं और उन्हें जो है किताबों को नींद में चलने की आदत हो गई है। किताबों में जिन जीवन मूल्यों की चर्चा होती थी वे जीवन मूल्य शाश्वत होते थे, जिनके सेल यानी कोशिका कभी मरते नहीं थे कंप्यूटर के पर्दों पर। वे बातें अब नज़र नहीं आती हैं। रिश्ते नातों की अहमियत उन किताबों में थी, अब वे रिश्ते घर में नज़र नहीं आते। यानी कि पहले जिस तरह की किताबों की अहमियत थी, आज वो सब कंप्यूटर के कारण, इस कंप्यूटर टेक्निक दुनिया के कारण हम इससे किताबों से दूर हो चुके हैं। अगली पंक्तियाँ, वह सारे उधड़े उधड़े हैं, कोई सफ़ा पलटता तो एक सिसकी निकलती है। कई लफ्ज़ों के मानी गिर पड़े हैं, बिना पत्तों के सूखे टुंड लगते हैं वो सब अल्फाज, जिन पर अब कोई मानी नहीं उगते। अल्फाज यानी शब्दों को कहा है, सफ़ा यानी पेज जिसे हम पन्ना कहते हैं।
इन पंक्तियों में कवि गुलजार जी कह रहे हैं कि आज जो है रिश्तों की ताकत खत्म ही होती ही ये किताबें महत्वहीन हो गई हैं। इनके बिखरे पन्ने इनकी दयनीय स्थिति की साक्षी है। पन्ना पलटने पर एक आह निकलती है, सिसकी निकलती है, यानी कि वो किताबें पन्ने जो हैं भीतर से रोने की आवाज़ निकाल रहे हैं। कई शब्द जो है अपने अर्थ खो चुके हैं, अब वे खोखले शब्द सारहीन लगते हैं। इनकी दिशा जो है, दशा जो है बिना पत्तों वाली ठूंठ सी हो गई है। जिस तरह ठूंठ पर पत्ते नहीं उगते, उसी तरह अब ये शब्द निरर्थक और बेमतलब हो गए हैं। अगली पंक्तियां देखेंगे। जुबां पर जो जायका आता था जो सफ़ा पलटने का, अब उंगली क्लिक करने से बस झपकी गुजरती है। बहुत कुछ तह बतह खुलता चला जाता है पर्दे पर। किताबों से जो ज़ाती राब्ता था कट गया है। राब्ता यानी संपर्क। अब इन पंक्तियों में कवि हमें बता रहे हैं कि जब किताबों के पन्ने पलटते थे तो हमारी जुबान पर, टंग पर यानी हमारी जिह्वा पर उन शब्दों का स्वाद आ जाता था, अर्थात पन्ना पलटने के सुखद एहसास से मन भर हो आ जाता था, गदगद हो जाता था। आज संगणक उंगली से क्लिक करने पर सिर्फ आंख झपकती है, हाथों को कुछ करना नहीं पड़ता क्योंकि सब कुछ संगणक के पर्दे पर खुलता चला जाता है। पर्दे पर पढ़ना सरल हो जाने से किताबों के पन्ने पलटने की ज़रूरत ही हम महसूस नहीं करते। किताबों से जो हमारा अटूट लगाव था, जो राब्ता था यानी कि संपर्क था, वह अब खत्म हो चुका है। ये सब किसके कारण हुआ है? कंप्यूटर के कारण, तकनीकी दुनिया के कारण ये सब हुआ है। अगली पंक्तियाँ, कभी सीने पे रख के लेट जाते थे, कभी गोदी में लेते थे, कभी घुटनों को अपने रिहल की सूरत बनाकर नीम सजदे में पढ़ा करते थे, छूते थे ज़बीं से वो सारा इल्म तो मिलता रहेगा आइंदा भी। ज़बीं यानी माथा कहा है, इल्म यानी ज्ञान को कहा है, रिहल यानी जिस पर धर्मग्रंथ रखा जाता है उसे रिहल कहा जाता है। जैसे कि पोथी पढ़ते समय या कुरान पढ़ते समय जो नीचे लकड़ी का एक सांचा होता है उसे रिहल कहा जाता है। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि पहले जब हम किताबों को पढ़ते पढ़ते थक जाते थे तो उन्हें सीने पर रख कर लेट जाते थे।
कभी उन्हें गोदी में रखकर पढ़ते तो कभी घुटनों की रिहल बनाकर उस पर रखकर पढ़ते थे। जिस तरह ईश्वर के सामने हम मस्तक होते हैं, उसी तरह किताबों को माथे से लगाकर हम उनके प्रति सम्मान प्रकट करते हैं, आदर प्रकट करते थे। क्योंकि ये किताबें हम में ज्ञान का प्रकाश भर देती थी। ज्ञान तो आगे भी विभिन्न माध्यमों से मिलता रहेगा, किंतु किताबों से जो जुड़ाव का आनंद शायद कभी न मिलेगा। अगली पंक्तियाँ। मगर वो जो किताबों में मिला करते थे सूखे फूल और महके हुए रुक्के, किताबें गिरने उठाने के बहाने रिश्ते बनते थे, उनका क्या होगा? वो शायद अब नहीं होंगे। इन अंतिम पंक्तियों में कवि हमें कह रहे हैं कि किताबें पहले जो है, किताबों में अपने प्रिय व्यक्ति द्वारा दिए गए फूल या चिट्ठियाँ सुरक्षित रखी मिलती थी। सूखे पत्ते फूल के मिल जाते थे। उन फूलों से किताबों में महक उठती थी। और कभी कभी क्या होता था, किताबें उठाने और गिरने उठाने के बहाने मधुर रिश्ते बनते थे। हम कभी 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 कभार हम जो है देख लेते हैं कि पिक्चर्स में ऐसा सीन बताया जाता है कि लड़कियों के हाथ से किताबें गिर जाते हैं और कोई आकर हीरो सामने से उन्हें उठाने के लिए वहाँ पर उनका रिश्ता तय हो जाता था। इस तरह से यहाँ पर कवि बता रहे हैं कि किताबें उठाने गिराने के बहाने मधुर रिश्ते बनते थे। उसकी संभावना अब खत्म हो गई है। पुस्तक और पाठक के बीच के मधुर रिश्ते शायद अब कभी नहीं मिलेंगे। अब उनका क्या होगा? इस तरह से इस कविता में कवि ने पुस्तकें पढ़ने का सुख कंप्यूटर के कारण किस तरह से दूर चला गया है, ये बताया है। पुस्तकों और मनुष्यों के बीच बढ़ती दूरी और उससे उत्पन्न दर्द को हमारे सामने बहुत ही अच्छे ढंग से यहाँ पर कवि ने रखा है।